How to become rich and retire young, जल्दी अमीर बनकर जल्दी Retire कैसे हों। राइट माइंडसेट, अगर आपको जल्दी अमीर बनना है तो एक ठीक माइंडसेट या थिंकिंग बनानी पड़ेगी। इंडिया में मैक्सिमम लोगों का क्या माइंडसेट होता है? सरकारी नौकरी। हर साल करोड़ों ग्रेजुएट एसएससी, सीजीएल का टेस्ट देते हैं, ऐसे ही दूसरे कंपटीशन के टेस्ट भी देते रहते हैं ताकि उनकी सरकारी नौकरी लग जाए, और जिनको सरकारी नौकरी नहीं मिलती है वे प्राइवेट नौकरी कर लेते हैं। क्योंकि जॉब करते रहने की वजह से हमें कभी अपने लिए टाइम ही नहीं मिलता है। सारी जवानी जॉब में ही बीत जाती है और इंसान को अपने शौक और सपने को पूरा करने का टाइम ही नहीं मिलता है। इसलिए अमेरिका आदि देशों के यंग एंटरप्रेन्योर अब इस कंसेप्ट पर बिलीव करते हैं, retire young retire रिच, क्योंकि उनका माइंडसेट ठीक नहीं होता है। बहुत से लोग सेल्फ डाउट से भरे होते हैं। वे सोचते हैं कि शायद बिजनेस करना उनके बस में नहीं है, शायद ये अमीर लोगों का काम होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। ओयो के फाउंडर रितेश अग्रवाल बहुत रिच नहीं थे, मार्क जुकरबर्ग भी बहुत रिच नहीं थे। ऐसा ही बहुत सारे एग्जाम्पल आपको मिल जाएंगे। और ऐसा भी नहीं है कि स्टार्टअप शुरू करने के लिए आपको बहुत बड़ा और कॉम्प्लिकेटेड प्रोडक्ट चाहिए। आपने शायद आजकल सुना होगा कि बहुत से लोग चाय बेचकर करोड़ों कमा रहे हैं। चाय की भी फ्रेंचाइजी चल पड़ी है जिसमें लोग छत्तीस तरह की चाय बनाकर पिला रहे हैं। इसलिए सबसे पहले अपने दिमाग से सेल्फ डाउट निकालिए, खुद पर विश्वास कीजिए और अपना माइंडसेट ठीक करिए। ये सोचिए कि आप भी अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं, बहुत बड़ा ना सही तो छोटा ही सही, क्योंकि जिसने ये सोच लिया वही अगला कदम उठाएगा। लेकिन आपकी सोच अगर सरकारी नौकरी तक ही सीमित रह गई है तो सिर्फ आप एक एवरेज ज़िंदगी जी पाएंगे। इसलिए ठीक ये रहेगा कि कुछ साल तक ज़रूर नौकरी कीजिए, लेकिन उसके बाद अपना बिजनेस शुरू कीजिए, चाहे वो साइड बिजनेस ही क्यों ना हो। Focus on action. Rich बनने का दूसरा मेन पॉइंट है एक्शन लेना। दोस्तों, बहुत बार हम केवल सोचते ही रह जाते हैं कि क्या करें, कैसे करें, क्या ये चल पाएगा, लोगों ने गलत फीडबैक दे दिया तो क्या होगा, अगर स्टार्टअप फेल हो गया तो क्या होगा, लोग मुझ पर हंसेंगे, सरकारी नौकरी सेफ और सिक्योर होगी, आदि आदि। इस तरह के लाखों विचार आपके दिमाग में आते जाते रहते हैं, जिसकी वजह से आपको एनालिसिस पैरालिसिस हो जाता है। मतलब ओवर थिंकिंग की वजह से आप एक्शन नहीं ले पाते हैं और आपका बिजनेस कभी भी स्टार्ट ही नहीं हो पाता है। बस आप इसके सपने देखते रह जाते हैं और ऐसे ही सालों बीत जाते हैं। तो दोस्तों, इसका सही तरीका है कि अभी उठिए और कुछ एक्शन लीजिए। पेपर पर गोल लिखिए, थोड़ी बहुत प्लानिंग करिए और शुरू कर दीजिए। ज़्यादा सोचिए मत। नेता लोग अनपढ़ होते हैं, फिर भी इतने सक्सेसफुल क्यों हो जाते हैं? क्योंकि वे अपने काम के बीच में कूद पड़ते हैं और पढ़े लिखे लोग किंतु परंतु करते ही रह जाते हैं। तो दोस्तों, उठिए और एक्शन लीजिए।
थर्ड पॉइंट है stop being lazy. Young age में अमीर बनने की दिशा में अगला कदम होगा अपने आलस को दूर करिए। बहुत से लोग सोचेंगे कि वे आलसी नहीं हैं, वे तो समय पर उठ जाते हैं और वक्त पर अपने काम निपटा लेते हैं, लेकिन यहाँ पर उस आलस की बात नहीं की जा रही है, बल्कि अपने बिजनेस के लिए जो एक्शन आपको लेना है उसके आलस की बात की जा रही है। जैसे अगर किसी को अपने बिजनेस का रजिस्ट्रेशन करवाना हो तो वो आलस के कारण न ही उसके प्रोसेस का पता लगाएगा और न ही रजिस्टर ऑफिस जाएगा, न ही फ़ोन करके इन्फॉर्मेशन लेगा। इन सब में आलस या हिचक करेगा और यही आपको दूर करना है। चौथा पॉइंट है वर्क ऑन पैशन। अगला स्टेप है आपका जो पैशन है उसके आधार पर ही स्टार्टअप शुरू कीजिए। इससे आपको बोरियत नहीं होगी और आप उसमें लगे रहेंगे। Retire as young as you can. जितनी जल्दी हो सके Retire होने की कोशिश करें। इस चैप्टर में लेखक ने बताया है कि Retire होने का मतलब बिल्कुल खाली बैठ जाना नहीं है, जैसे कि आमतौर पर होता है। लोग साठ से पैंसठ की एज में Retire होते हैं और फिर कुछ नहीं करते हैं। लेकिन इस Book के टाइटल का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि जल्दी Retire क्यों होना है। जल्दी Retire होने के बाद आपके पास टाइम ही टाइम होगा, जिसमें आप अपने नए बिजनेस या स्टार्टअप शुरू कर सकते हैं, या अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ क्वालिटी टाइम बिता सकते हैं, या आप देश विदेश की यात्रा कर सकते हैं, या आप अपने शौक और हॉबीज़ को समय दे सकते हैं, जैसे स्विमिंग, जिम, घुड़सवारी, थिएटर, पेंटिंग आदि। और इसी दौरान आप मेंटल हेल्थ सही रख पाएंगे, क्योंकि आपके पास योग और मेडिटेशन के लिए काफ़ी समय होगा। इसलिए जल्दी से अमीर बने और young एज में ही Retire होने का गोल बना लें। ऑथर ने बताया कि अमीर बनने के लिए उन्होंने दो तरीकों का इस्तेमाल किया। पहला है कैश फ्लो, दूसरा लेवरेज। सबसे पहले उन्होंने बैंक से लोन लिया। इसके लिए उन्होंने अपने कुछ प्रॉपर्टी को गिरवी रख दिया। लोन लेने से उनके पास एकदम से कैश फ्लो आ गया। उन्होंने अपने पैसों को हाथ भी नहीं लगाया। फिर उन्होंने ये सारा पैसा रियल एस्टेट में लगा दिया। रियल एस्टेट का मतलब है ज़मीन का प्लॉट लेना और कुछ समय बाद कीमत बढ़ जाने पर उसे बेच देना, या कोई मकान या बिल्डिंग सस्ते में बनवाना और फिर उसे महंगे दामों पर बेच देना। लेकिन दोस्तों, ये सिर्फ लेखक की अपनी स्टोरी है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप भी आंख बंद करके रियल एस्टेट में कूद जाएं। सबसे पहले उस फील्ड का पूरा नॉलेज हासिल कीजिए। दूसरा, लोन लेने में बहुत सारी सावधानी बरतनी पड़ती है। लोन एक तरह का डेब्ट है और ये आपको डुबो भी सकता है। लेकिन ऑथर कहते हैं कि डेब्ट दो प्रकार के होते हैं, गुड डेब्ट और बैड डेब्ट। गुड डेब्ट वो होता है जिसे आप हर महीने किस्तों में चुका पाते हैं। इस डेब्ट के पैसों को आपने इन्वेस्ट किया होता है और ये आपको खूब सारा पैसा कमा कर देता है। बैड डेब्ट वो होता है जो आपकी जेब से पैसा निकालता है और कमा कर कुछ नहीं देता है। इस तरह लोन सोच समझ कर लेना चाहिए। ऑथर ये भी कहते हैं कि क्रेडिट कार्ड से लोन लेकर कभी भी इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें इंटरेस्ट रेट बहुत ही अधिक होता है और लोग बर्बाद हो जाते हैं।